Welcome to new lesson. So इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा कि जब आपकी google की campaigns फेल हो रही हो तो आपको क्या करना है। ये तो हमने बहुत सीखा कि सक्सेसफुल ads कैसे रन करने हैं, क्या करना है कि आप सक्सेसफुल ads रन कर सको। बट आज के लेसन में मैं आपसे बात करूंगा कि जब campaigns फेल हो रही हो तब आपको क्या करना है। देखो, कोई भी जो मार्केटिंग कैंपेन रन कर रहे हो आप google के अंदर या किसी भी मार्केटिंग प्लेटफॉर्म पे, वो बेसिकली तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। पहला प्री लॉन्च, दूसरा लॉन्च और तीसरा पोस्ट लॉन्च। जो प्री लॉन्च होता है उसमें क्या होता है, जो प्री लॉन्च कैंपेन होता है वहां पे आप अपना मार्केटिंग मैसेज डिसाइड करते हो, ठीक है। प्री लॉन्च वहां पे आप अपना ऑडियंस डिसाइड करते हो कि किसे आपको एड दिखानी है। यहां पे आप अपने लैंडिंग पेजेस बिल्ड करते हो। लॉन्च इज बेसिकली आपने एड रन कर दी। पोस्ट लॉन्च इज लॉन्च करने के बाद का एनालिसिस। अब अगर आपकी मार्केटिंग फेल हो रही है तो नंबर वन रीजन क्या हो सकता है आपका? नंबर वन रीजन हो सकता है आपका मार्केटिंग मैसेज। ठीक है जी, क्या हो सकता है रीजन? आपका मार्केटिंग मैसेज, जो आप बोल रहे हो, राइट, जो आप वीडियो बना रहे हो, उसमें आप जो बोल रहे हो वो लोगों के साथ कनेक्ट नहीं कर रहा, वो लोगों के पेन के साथ, लोगों के प्रॉब्लम के साथ, लोगों के डिजायर के साथ कनेक्ट नहीं हो रहा। जब आपका मार्केटिंग मैसेज लोगों के पेन के साथ, लोगों के प्रॉब्लम के साथ कनेक्ट नहीं होगा तो आपकी मार्केटिंग क्या होगी? अल्टीमेटली फेल होगी, राइट। तो आपका मार्केटिंग मैसेज सही नहीं है। जब आपका मार्केटिंग मैसेज सही नहीं होगा तो अगेन आपकी मार्केटिंग फेल होगी, राइट। तो अगर आपकी campaigns सक्सेसफुल नहीं हो रही तो आप जाके देखो कि क्या आपका मार्केटिंग मैसेज लोगों के साथ, आपकी टारगेट ऑडियंस के साथ अलाइन कर रहा है या नहीं कर रहा। दूसरी चीज, ऑडियंस। अगर आपने ऑडियंस गलत सेलेक्ट की है, अगर आप क्रिकेट का बैट बेच रहे हो ऐसे लोगों को जो कि क्रिकेट खेलते ही नहीं।
तो वो आपका बैट नहीं खरीदेंगे, राइट। तो आप देखो क्या आपने सही ऑडियंस सेलेक्ट की हुई है या नहीं। अगर आपने सही ऑडियंस सेलेक्ट नहीं की तो अगेन आपके लिए प्रॉब्लम है। देन आपको देखना है लैंडिंग पेजेस, ठीक है, कि क्या आपके लैंडिंग पेजेस सही हैं या नहीं है। क्या अगेन क्या आपके जो लैंडिंग पेजेस हैं वो जो आपका मार्केटिंग मैसेज है उसको और बढ़िया तरीके से बता रहे या नहीं बता रहे, क्या आपके लैंडिंग पेजेस का स्ट्रक्चर सही है या सही नहीं है, आपको ये चीजें देखनी है। देन एड, आपको क्या एनालाइज करना है अपनी ads को, क्या आपका मार्केटिंग बजट सफिशिएंट है या नहीं है, क्या आप अंडर बजट तो नहीं है, क्या आपके गोल्स बड़े हैं और आप पैसे कम लगा रहे हो, क्या ये दिक्कत है। देन आपको अपनी एड एनालिसिस करनी है। तीसरी चीज पोस्ट लॉन्च। अब एक बार आपने कैंपेन लॉन्च कर दिया, देन आपको देखना है कि भैया क्या मेरा कन्वर्जन रेट अच्छा है या खराब है। आपको अपना कन्वर्जन रेट देखना है। अगर आपका कन्वर्जन रेट अच्छा नहीं है तो अगेन प्रॉब्लम कहां है, आपके लैंडिंग पेजेस में और आपके मार्केटिंग मैसेज पे। तो अल्टीमेटली सबसे जरूरी चीज है जो आपको चेंज करनी है अगर आप अपने मार्केटिंग को अच्छा बनाना चाहते हो, अगर आप अपनी मार्केटिंग से पैसे कमाना चाहते हो, तो वो है एक मार्केटिंग मैसेज और दूसरा है आपका लैंडिंग पेजेस। अगर आपने ये दोनों चीजें सही कर ली और अगेन अगर आपका बजट वगैरह सही है तो अल्टीमेटली आपकी मार्केटिंग सक्सेसफुल होगी। अगर आपके यहां पे प्रॉब्लम है तो अगेन ads बनाने से कुछ नहीं होगा, google पे जाके एड बना दी वो तो दो मिनट का काम है, असली मेहनत आपको इधर करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जब भी कैंपेन फेल हो आप ये चीज देखो और एनालाइज करो, ठीक है, और आप देखोगे कि आप बड़े अच्छे से अपने फेल्ड कैंपेन्स को भी सक्सेसफुल बना पाओगे, ठीक है जी। Thank you so much watching this lesson.